हलो दोस्तूं, सुवागत है हमारी इस यूटूब चैनल में और ली करके आ गए हैं कारगिल बिजय दिवस के मौके पर कारगिल युद्ध से सम्मन्दित कुछ इंपोर्टेंट कोश्चन जो कि हमारे और हमारे एक्जाम के लिए बेहद ही इंपोर्टेंट है तो चलिए बिन समय गवाएं बडियो को हम शुरू करते हैं तो यहाँ पर जो पफाला कोश्चन है कि कारगिल युद्ध किस हो परस में लड़ा गया था इसका राइट championship होगा के परदान मंद्री थे अटल बिहारी बाजबे चौथा कोश्चन है कि कारगिल युद्ध के दोरान पकिस्तान के सीना नायक यानि की सीना द्यक्ष कौन थे तो परवीज मुसर्रफ जैसा कि आप फोटोग्राफ में देख सकते हैं वही पाचवा कोश्चन है कि कारगिल परवीज तारी को मनाया जाता है तो पाकिस्तान पर विजय प्राप्ति करने के उपलक्ष में हर वर्स कारगिल युद्ध का दूसरा नाम क्या है तो ओपरेशन बिजय दसवा कोश्चन है कि कारगिल युद्ध भारत पकिस्तान के बीच कब से कब तक लड़ा गया था इसका राइट इंसर होगा कि 3 माई 1990 से 26 जुलाई 1990 तक लड़ा गया था एगर हुआ कोश्चन है कि कारगिल युद्ध का नाम कारगिल क्यों रखा गया था क्योंकि यह संगर्स कस्मीर के कारगिल जिले में हुआ था इसलिए कारगिल युद्ध का नाम कारगिल पड़ा था बारहुआ कोश्चन है कि कार्गिल युदे के समय पकिस्तान के कितने जमान सहीद हुए थे तो इसका राईट एंसर होगा कि 27étaजमान सहीद हुए थै तिरा हुआ कोश्चन है कि कारगिल युद्य के समय भारत के कितने जवान सहीद हुए थे तो इसका राइट एंसर होगा कि 500 सताई जवान सहीद हुए थे वही चोधा हुआ कोश्चन है कि कारगिल युद्य में किन देशों का विजय हुआ था इसका right answer होगा भारत 15. कोश्चन है कि कारगिल युद्ध असमारक कहां इस्तित है तो टाइगर हिल लदाख में इस्तित है 16. कोश्चन है कि भारत 2022 में कारगिल बीजय दिवस का कौमा परवमना रहा है इसका right answer होगा कि तेश्वा परवमना रहा है तो पूरा उमीद है कि वीडियो पसंद आया होगा प्लीज लाइक करें, सेर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूले फिर मिलेंगे आप से कुछ इसी तरह के वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद